Hello friends, welcome to study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे 40 jharkhand gk, जो कि पूर्णतः jssc के सिलेबस पर आधारित है और आने वाले सीजीएल एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें मैंने करंट अफेयर्स भी शामिल किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, jharkhand राज्य के गठन के पश्चात सबसे पहले किस जिले का गठन किया गया? तो jharkhand राज्य के गठन के पश्चात सबसे पहले लातेहार जिले का गठन किया गया था। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। सबसे पहले लातेहार, उसके बाद सिमडेगा, उसके बाद सरायकेला, उसके बाद खूंटी और सबसे अंतिम में कौन सा? रामगढ़। तो दो प्रश्न पूछेगा कि सबसे पहले किस जिले का गठन हुआ था, तो लातेहार का, और सबसे अंतिम में रामगढ़ जिले का। अगला प्रश्न है, jharkhand राज्य की कुल जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत है। तो jharkhand राज्य की कुल जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत है छियालीस दशमलव छः आठ प्रतिशत और पुरुषों का कितना प्रतिशत है? तो कुल जनसंख्या में पुरुषों का प्रतिशत है इक्यावन दशमलव तीन दो प्रतिशत। ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राजा का, किस राजा को नागवंश का आदि पुरुष माना जाता है? तो नागवंश का आदि पुरुष किसे माना जाता है? सही आंसर होगा इसका फनी मुकुट राय को नागवंश का आदि पुरुष माना जाता है, क्योंकि इन्होंने ही नागवंशी राज्य की स्थापना की थी। और इन्होंने किसे अपना राजधानी बनाया था? तो इन्होंने सुतियांबे को अपना राजधानी बनाया था। ये पॉइंट भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, jharkhand के किस क्रांतिकारी को हजारीबाग का जतिन बाघा कहा जाता है? तो हजारीबाग का जतिन बाघा कहा जाता है राम विनोद सिंह को। सही आंसर क्या होगा? Option B, Ram Vinod Singh. अगला प्रश्न है, jharkhand से किन्हें वर्ष 2021 का पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसे प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। सही आंसर होगा 2021 का पद्मश्री सम्मान मिला है छुटनी देवी को। और ये कहाँ की निवासी है? तो ये सरायकेला खरसावां की निवासी है। और ये क्या करती है? तो ये डायन प्रथा के खिलाफ आवाज़ उठाती है। देखिए, इस बार 2021 में 2020 का भी पद्मश्री सम्मान मिला है। किसको किसको? मधु मंसूरी हंसमुख और शशधर आचार्य को। इन्हें 2020 का पद्मश्री सम्मान इस बार मिला है, क्योंकि पिछले बार कोरोना के चलते नहीं दिया गया था। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये नवंबर मंथ का करंट अफेयर्स है, जिसका मैंने अलग से वीडियो बनाया है। आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगा। अगला प्रश्न है, संथालों के निवास स्थान को कहा जाता है। संथालों के निवास स्थान को दामिने कोह कहा जाता है। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, दामिने कोह। इससे और एक प्रश्न पूछा जाता है कि दामिने कोह की घोषणा कब हुई थी? तो ये घोषणा हुई थी 1824 ईस्वी में।
अगला प्रश्न है, तेलियागढ़ का किला कहाँ अवस्थित है? तेलियागढ़ का किला कहाँ है? तो ये राजमहल पहाड़ी। और ये राजमहल पहाड़ी कहाँ है? तो ये साहेबगंज में है और इसे बंगाल का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। ये प्रश्न भी पूछा गया है कि बंगाल का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो तेलियागढ़ किला को, जो कि साहेबगंज में है। अगला प्रश्न है, झारखंड के किस मंदिर को नौलखा मंदिर के नाम से जाना जाता है? तो युगल मंदिर, युगल मंदिर को नौलखा मंदिर के नाम से जाना जाता है। और ये युगल मंदिर कहाँ है? तो ये देवघर जिले में है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक पर्व लोहा गलाने के उद्योगों की उन्नति हेतु मनाया जाता है? सही आंसर क्या होगा? लोहा गलाने के उद्योगों की उन्नति हेतु कुटसी त्यौहार मनाया जाता है, कुटसी पर्व मनाया जाता है। इसके अलावा भी बाकी पर्व देख लेते हैं। हरियाण, ये धान में हरियाली आने पर सावन महीने में मनाया जाता है। इसके बाद सकरात, ये घर परिवार की कुशलता के लिए पूस महीने में मनाया जाता है। और एरोक क्या है? आषाढ़ महीने में मनाया जाता है, जो कि बीज बोते समय मनाया जाता है। और एक महत्वपूर्ण बात है कि ये जितने भी पर्व हैं ये सभी संथाल जनजाति के पर्व हैं। अगला प्रश्न है, ईस्ट जोन का पहला स्केटिंग रिंक झारखंड में कहाँ बनाया जा रहा है? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। ये ईस्ट जोन का पहला स्केटिंग रिंक झारखंड के मोराबादी में बनाया जा रहा है। रांची के मोराबादी में ये बनाया जा रहा है, जिसकी लंबाई कितनी होगी? 200 मीटर होगी। और इसकी कुल लागत कितना आएगा? तो तीन दशमलव तीन चार करोड़। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस मेले का आयोजन चतरा जिले में किया जाता है? तो चतरा जिले में किस मेले का आयोजन किया जाता है? जतराही मेले का। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, जतराही। अगला प्रश्न है, नागपुरी भाषा को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो नागपुरी भाषा को सदरी या सादरी और गंवारी के नाम से जाना जाता है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, दोनों। और नागपुरी भाषा की लिपि कौन सी है? तो देवनागरी है। और नागपुरी भाषा का भारतेंदु किसे कहा जाता है? तो धनीराम बख्शी को नागपुरी भाषा का भारतेंदु कहा जाता है। और मेरे चैनल स्टडी प्री क्वेश्चन में नागपुरी का कंप्लीट वीडियो अपलोड किया जा चुका है, आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड के दक्षिण में कौन सा राज्य अवस्थित है? ऐसे प्रश्न हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दक्षिण में कौन है? दक्षिण में उड़ीसा है। इसके अलावा उत्तर में कौन है? तो उत्तर में बिहार है। पश्चिम में कौन सा है? तो पश्चिम में आपका छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश है। और पूरब में कौन है? तो पूरब में पश्चिम बंगाल है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस जलप्रपात का निर्माण रांची पठार द्वारा नहीं हुआ है?
सही आंसर इसका क्या होगा? धारागिरी। बाकी हुंडरू, गौतम धारा और दसम, इन सब का निर्माण रांची पठार द्वारा हुआ है। ये धारागिरी कहाँ है? तो ये धारागिरी घाटशिला में है। हुंडरू जलप्रपात ये किस नदी पर है? ये सोनरेखा नदी पर है और ये झारखंड की का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है। गौतम धारा, इसे जोन्हा जलप्रपात या गौतम धारा कहते हैं। यह राहु या राठू नदी पर स्थित है। उसके बाद दसम, दसम फॉल कहाँ है? ये कांची नदी पर स्थित है। दसम फॉल कांची नदी पर स्थित है, ये भी रांची में है। ये तीनों रांची में स्थित है। अगला प्रश्न है, झारखंड में निम्न में से किस वृक्ष का उत्पादन रुई हेतु किया जाता है? तो रुई किससे निकाला जाता है झारखंड में? सेमल वृक्ष से। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी सेमल। साल, साल यानी कि सखुआ, ये झारखंड का राजकीय वृक्ष है, इसके बारे में मैंने बहुत बता चुका हूँ। अगला प्रश्न है, पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2021 की सूची में विकास करने के मामले में झारखंड को कौन सा स्थान मिला है? तो पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2021 की सूची में झारखंड को तीसरा स्थान मिला है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी तीसरा। अगला प्रश्न है, झारखंड का कौन सा वन्य जीव अभयारण्य विलुप्त प्राय भेड़िया प्रजाति के संरक्षण हेतु प्रसिद्ध है? सही आंसर इसका क्या होगा? महुआ डाढ़ अभयारण्य। सही आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन बी महुआ डाढ़ अभयारण्य। ये कहाँ है? तो ये लातेहार जिले में है। गौतम बुद्ध कहाँ है? तो ये कोडरमा में है। लावालौंग कहाँ है? लावालौंग अभयारण्य आपका चतरा में है और कोडरमा अभयारण्य ये कोडरमा में है। अगला प्रश्न है, इंडो असाई ग्लास फैक्ट्री निम्न में से किस स्थान पर अवस्थित है? ये कहाँ है? यह रामगढ़ जिले के भुरकुंडा में है। Indo Asahi glass factory Ramgarh जिले के भुरकुंडा में स्थित है और ये जापान के सहयोग से स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है, झारखंड विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो झारखंड विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे बागुन सुम्ब्रई। सही आंसर होगा ऑप्शन सी बागुन सुम्ब्रई। अगला प्रश्न है, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2020 से झारखंड से किसे सम्मानित किया जाएगा? ये बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स है। सही आंसर होगा इसका option C lieutenant colonel Jayaprakash Kumar. ये कौन है? ये सैनिक स्कूल तिलैया के पूर्व छात्र हैं और ये भारत के प्रमुख पर्वतरोही हैं। ये भारत के एक प्रमुख पर्वतरोही है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य की प्रशासनिक संरचना में विद्यमान निम्न पदों को ऊपर से नीचे के क्रम में व्यवस्थित करें। तो सबसे ऊपर में क्या होगा? तो मुख्य सचिव, उसके बाद आयुक्त होता है, उसके बाद उपायुक्त होता है, उसके बाद अंचला अधिकारी। तो ये इस तरह से व्यवस्थित होगा।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पर्यटन स्थल रांची जिले में स्थित है? हुंडरू जलप्रपात ये रांची जिले में है और ये सोनरेखा नदी पर स्थित है। टैगोर हिल ये भी कहाँ है? ये भी रांची में है और ये स्थान रविंद्रनाथ टैगोर के बड़े भाई ज्योतिंद्र नाथ टैगोर का आश्रम स्थल था, इसलिए इसका नाम टैगोर हिल पड़ा। रॉक गार्डन ये भी रांची के कांके में स्थित है, जो कि गोंडा हिल में स्थित है और यहीं पर कांके डैम भी है। तो सही आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन एक क्रिकेट खिलाड़ी jharkhand का नहीं है? महेंद्र सिंह धोनी, वरुण एरॉन और सौरभ तिवारी, ये सभी है। तो सही आंसर क्या होगा? उमेश यादव नहीं है। अगला प्रश्न है, छात्र संसद का आयोजन करने वाला देश का पहला विधानसभा कौन बना? ये भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो सही आंसर क्या होगा? jharkhand छात्र संसद का आयोजन करने वाला पह-, देश का पहला विधानसभा बना है। इसके तहत क्या किया गया था? 24 जिलों से 24 बच्चों को चुनकर बाल संसद का आयोजन किया गया था। अगला प्रश्न है, रांची में अवस्थित जनजातीय शोध संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? पहला प्रश्न तो बनता है जनजातीय शोध संस्थान कहाँ है? तो ये रांची में है और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरपन। अगला प्रश्न है, बिरसा मुंडा का परिवार किस पेशे से जुड़ा था? तो बिरसा मुंडा का परिवार बुनकर पेशा से जुड़ा हुआ था। सही आंसर होगा ऑप्शन डी बुनकर। बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? बहुत ही आसान प्रश्न, 15 नवंबर 1875 ईस्वी में। कहाँ? उलीहातू गांव खूंटी में। और मृत्यु कब हुआ था? तो मृत्यु हुआ था 9 जून 1900 को। कहाँ? रांची जेल में। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे वर्ष 2021 के लिए उत्कृष्ट विधायक सम्मान के लिए चुना गया है? सेम क्वेश्चन करंट अफेयर्स का 2016 सीजीएल में पूछा गया था। सही आंसर क्या होगा? रामचंद्र चंद्रवंशी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। 2021 का उत्कृष्ट विधायक सम्मान मिला है रामचंद्र चंद्रवंशी को। ये भाजपा के विधायक हैं। ये भाजपा के विधायक हैं। और एक महत्वपूर्ण बात कि इस उत्कृष्ट विधायक सम्मान का पूरा नाम क्या है? तो इस पुरस्कार का पूरा नाम है बिरसा मुंडा स्मृति उत्कृष्ट विधायक सम्मान। याद रखिएगा, बिरसा मुंडा स्मृति उत्कृष्ट विधायक सम्मान। अगला प्रश्न है, 1978 ईस्वी में शिबू सोरेन के नेतृत्व में कौन सा अभियान चलाया गया? सही आंसर क्या होगा? जंगल काटो अभियान चलाया गया था 1978 ईस्वी में शिबू सोरेन के नेतृत्व में।
अगला प्रश्न है, झारखंड के निम्न में से कौन व्यक्ति बॉलीवुड के प्रसिद्ध फिल्म निर्माता एवं निर्देशक हैं? ये प्रश्न पहले पूछा जा चुका है। सही आंसर क्या होगा? इम्तियाज अली झारखंड के बॉलीवुड के प्रसिद्ध निर्माता एवं निर्देशक है। और ये कहाँ के हैं? तो ये जमशेदपुर के हैं। और इनकी महत्वपूर्ण फिल्मों में कौन सा है? इनका डेब्यू फिल्म था सोचा ना था, और इनकी सबसे प्रमुख फिल्म थी जब वी मेट, जो कि 2007 में रिलीज हुई थी, जब वी मेट। तो इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो जमशेदपुर से है। और इनकी महत्वपूर्ण फिल्म कौन सी है? जब वी मेट। झारखंड के किस स्थान को हरित किवाना के नाम से जाना जाता है? ये आईआरबी के एग्जाम में पूछा गया था, हरित किवाना के नाम से जाना जाता है देवघर को। सही आंसर होगा ऑप्शन ए देवघर। अगला प्रश्न है, गरुड़ पुराण में निम्न में से कौन सी चित्रकारी मिलती है? तो गरुड़ पुराण में पतिकर चित्रकारी मिलती है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी पतिकर। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी मुख्य फसल झारखंड में उगाई जाती है? तो झारखंड की प्रमुख फसल कौन सी है? धान है, जो कि पहले नंबर पर आती है। दूसरी प्रमुख फसल झारखंड की कौन है? तो मक्का है। और तीसरी प्रमुख फसल कौन है? तो गेहूं है। याद रखिएगा, पहला में धान है, दूसरा में मक्का और तीसरा में गेहूं। अगला प्रश्न है, भागीरथ मांझी के नेतृत्व में खरवार आंदोलन कब हुआ था? भागीरथ मांझी को बाबा के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, भागीरथ मांझी को बाबा के नाम से भी जाना जाता है। तो खरवार आंदोलन इनके नेतृत्व में कब हुआ था? 1874 ईस्वी में। और ये खरवार आंदोलन है, ये दो चरणों में हुआ था, जिसका दूसरा चरण का नेतृत्व किसने किया था? तो दुविधा गोसाई ने किया था। और क्यों किया था? तो ये 1881 के जनगणना के विरोध में किया था दुविधा गोसाई ने। अगला प्रश्न है, झारखंड के संबंध में झिपली खाली स्थान है। तो झिपली क्या है? लड़कियों हेतु बनावटी आभूषण। झिपली क्या है? एक आभूषण है लड़कियों का। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे 700 पहाड़ियों का क्षेत्र कहा जाता है? तो 700 पहाड़ियों का क्षेत्र कहा जाता है सारंडा को। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेतरहाट को भी बहुत से नामों से जाना जाता है, पहाड़ों की मल्लिका, क्वीन ऑफ छोटा नागपुर। कोराम्बे, ये प्रश्न भी पूछा है, कोराम्बे को छोटा नागपुर का हल्दी घाटी कहा जाता है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, कोराम्बे को छोटा नागपुर का हल्दी घाटी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ग्राम सभा का पदेन सचिव कौन होता है? तो ग्राम सभा का पदे, पदेन सचिव होता है पंचायत सेवक। सही आंसर होगा ऑप्शन सी पंचायत सेवक।
अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य में कोयला आधारित प्रथम ताप विद्युत गृह है। तो झारखंड राज्य में कोयला आधारित प्रथम ताप विद्युत गृह कौन सा है? बोकारो ताप विद्युत गृह। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, बोकारो ताप विद्युत गृह, जहां उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में बिजली का उत्पादन प्रारंभ हुआ था। और ये किस नदी पर स्थित है? तो ये बोकारो की सहायक नदी, ये दामोदर की सहायक नदी बोकारो नदी पर स्थित है, बोकारो नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, झारखंड शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कब किया गया? तो झारखंड शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया था तेरहवीं शताब्दी के तामपत्र में। सही आंसर क्या होगा? तेरहवीं शताब्दी के तामपत्र में। अगला प्रश्न है, झारखंड के किस जिले में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है। तो नलकूप द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कहाँ होता है? ये होता है लोहरदगा में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, लोहरदगा। तालाब द्वारा कहाँ होता है सर्वाधिक? देवघर में तालाब द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होता है। इसके अलावा कुआं द्वारा, गुमला में कुआं द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होता है। ये तीनों पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, झारखंड के कितने जिलों में जश्न परियोजना यानी कि joint action for sustainable health and nutrition का शुभारंभ किया गया है? सही आंसर क्या होगा? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। ये चौदह जिलों में शुरू किया गया है। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, चौदह जिलों में। क्यों किया, किया गया है? झारखंड में स्वास्थ्य एवं पोषण की स्थिति में सुधार लाने के लिए इस योजना का शुरुआत किया गया है और ये चौदह जिलों के इकतीस प्रखंडों में शुरू किया गया है। याद रखिएगा, ये चौदह जिलों के इकतीस प्रखंडों में शुरू किया गया है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ये सीरीज़ कंटिन्यू रहना चाहिए या नहीं वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.